अताई जगों से ऐसा भी सुनने को मिलाए कि वैक्सिन के बाद लोग डेथ कर गए इस पर आप क्या कहेंगे लोग कैसे पता कितना कारगर है रेमडी सीविर लोग इतने परेशान क्यों है रेमडी सीविर के लिए अताई जगों से ऐसा भी सुनने को मिलाए कि वैक्सिन के बाद लोग डेथ कर गए इस पर आप क्या कहें नमस्कार मैं सुतोस आनंद और आप देख रहे हैं एक्स्प्रेस नीश जिस तरह लगातार पूरे विश्व में कोरोना मा हमारी फैल रहा है कई मुलकों ने इस पर काबू पा लिया है तो कई मुलक अभी भी इससे जद्दो जहत कर रहा है हमारा भारत भी कोरोना से लड़ पार जद्दो जहत कर रहा है ऐसे में हमारे जार्खन में फिलाल लॉकड़ॉन उन्तिस तारिक तक लगा है जिस तरीके से कोरोना मा हमारी पूरे भारत में फैल रहा है भारत के साथ साथ हमारा जार्खन भी से अच्छूता नहीं है दिन रात मौतों का आकड़ा जो वरते जा रहा है। ऐसे में गोड़ा के डॉक्टर रिद्वीज ने एक नई पहल किया है और उन्होंने अपना फॉन नंबर जारी कर घर से उपचार प्राथमिक उपचार करने के लिए लोगों से अपील किया है कि आप हमारी फॉन नंबर पर फॉन करें और इससे सलाह लेकर प्रा डॉक्टर रित्वीज ने एक नई पहल करते हुए ओनलाइन आप कह सकते हैं कि ओनलाइन इलाज करने का ठाना है और अभी तक्म इन्होंने श्यकड़ों आदमी को अपना उपचार बताया है और कई लोग इनके उपचार से ठीक भी हो रहे हैं तो आएए आज युवा डॉक् एक मैसेज दिया है कि आज इसको भी प्रॉब्लम हो आप हमको फोन कर सकते हैं प्राथमिक उपचार जितना हो सकेगा फोन पर उन चीजों को आप देख सकते हैं तो अभी तक क्या रिस्पॉंस मिल रहा है कितने लोगों का अभी तक आपने हाल जान पाया फोन के माधियम से सबसे बहले तो थैंक यू को यहां पर इंवाइट करने के लिए देखे काफी सारे लोगों ने रीच करने की कोशिश की है फोन के थ्रू यथा संबब जितना भी हो सका है मैंने मदद किया है लोगों का अभी तक और कम से कम सौ कॉल्स आ चुके हैं अब तक सौ डेर सौ कॉ बाल्स आए हैं और मैंने एक छोटा सा इनिशियेटिव लेने की कोशिश की थी एक दिन ही हुआ है इस इनिशियेटिव को शुरू किये हुए मैंने लोगों के बीच काफी परेशानी देखी लोग काफी आते थे मेरे पिता जी जैसा कि आप लोग सब जानते हैं पब्लिक तो मैं काफी बार सुनता था अपने घर के आसपस लोग आते थे कि कोई देख ही नहीं रहा है बड़ा परेशानी हो रहा है तो यह सोच के बड़ा बड़ा अजीब लगा कि ऐसे समय पे जहां पे लोगों को जरुरत है और मेरे पास डिग्री है और मैं काम कर सकता हूं मैं लो प्लीज आप को अब के रिजन में क्या हो ना कि पता नहीं चलता है और क хорош का शंयों के बड़ाट हो जाता है कैई से लोग पता करें इस इस सीच्ट को का रहे कर रहे इस सबसे कोमसीं सम्टेम हो dai हैं लोग फोन करते हैं या लोग ऐसे बता रहे हैं कि सबसे कोमन सिम्टम है बॉड़ी एक शरीर में दर्ध होना किसी भी तरह के ठकान होना कि कहरें कि एक एक सीड़ी चड़ते हैं और उसके बाद शरीर में दर्ध होना शुरू हो जाता है या ऐसा कुछ ऐसा कोई भी सिम्ट लेकिन फॉर्स्ट दे से ही अभी सबको पता है डॉक्सी साइकलिन आपका पैरसीटमॉल जितनी भी दवाईयां है रैंट टैक जो भी दवाईयां है जो कि पब्लिक प्लाटफॉर्म पे अवेलिबल हैं मेरा फोन नंबर हर जगह दिया हुआ है कभी भी कभी भी डॉक्टर से संपर्ख करके या ऐसी दवाईयां ओध कांटर भी जो आजकल मिल जा रही हैं उनको लेना शुरू कर दीजे बिल्कुल फीचर को इगनोर मत कीजे जरा सा भी ठकान आए जरा सा भी फीवर लगे गले में खराश हो खासी आए ऐसा कोई भी सिम्टम हो उसको इगनोर मत कीजे है माइड हो सीवेयर हो इगनोर मत कीजे गले में खरास की बात करते हैं लोगों को दो तरह की गले में खरास होती है एक सुखा खासी और एक गिल्ला है यह दो चीज होती है कौन से हसे चीजों को ले कर ज्यादा सिरियस होना जाए लोगों को थे प्रेश traditional pride वागे में इसमे लग रहा है हलका फीवरिश फील हो रहा है तो उसको इग्नोर मत किजिए और साथ में खासी आई है तब तो श्योर शॉर्ट बिल्कुल आप हम लोग अभी कोई भी ऐसे कोई भी ऐसा पेशन्ट मेरे पास अगर आ रहा है मैं उसको तो बिल्कुल ऐसा सूखा गीला में डिफ्रेंशियेट नहीं करना है ऐसे जेनरल सिंटम्स को लेके चली फीवर मलेज खासी भुखाट थकान सांस लेने में तक लिए अगर अचाना काती हैं यह आप कहीं गये थे मैं मेरे बहुत करीबी हैं उनको जान रहा हूं दो दिन पहल है रात में फोन किया कि ऐसा ऐसा फील हो रहा है मैंने आप आज से ही दवा शुरू कीजिए अब टेस्ट जब होगा होगा उन्हाने दो दिन बाद टेस्ट कराया कोरूना पॉजिटिव पॉजिटिव निगेटिव का सिंग्निफिकेंस अब बिल्कुल खतम हो चुका है हम को सिंटम्स पे जाना है आपको जरास भी लगे आप किसी ना किसी से कंसल्ट कीजिए तुरंत कंसल्ट कीजिए दवा लीजिए और टेस्ट के लिए मत वेट कीजिए मैं बस यही बूलना चाहूँगा कि टेस्ट के लिए मत वेट कीजिए टेस्ट की अगर बात कही जाए त कि अगर टेस्ट आप देने जाते हैं तो साथ दिन में रिपोर्ट आता है तो क्या वो साथ दिन के अंदर फिर कोरोना पोजेटिव नहीं हो सकते हैं इस चीज को लेकर लोगों में भरांतिया हैं बिल्कुल यही मैं कहना चाह रहा हूं कि टेस्ट का इंतजार मत कीजिए अभ कोविट पॉजिटिव इसका साइन नहीं रह गया कि कोविट पॉजिटिव आ गया तो भाई आप कोविट पॉजिटिव हैं बिल्कुल नहीं अब हम लोग इसको रेडियो लॉजिकली सीटी कराके भी देख रहे हैं इसको ब्लड रिपोर्ट कराके भी देख रहे हैं क्लिन निगेटिव की सिग्निफिकेंस अब खतम हो चुका है अब बेसिकली रिपोर्ट का वेट करने का टाइम जो है उसको भूल जाएए आप अपने सिम्टम्स के थुरू बलड जाच के थुरू रेडियोलोजिकल जाच के थुरू HRCT के थुरू उसके थुरू भी आप अपना इल इलाज कराइए कि वह और मल्टिप्लाइए ना करे वाइरस आपके अंदर आप इलाज कराइए जितनी जल्दी हो सके फर्स्टेज पर है डोक्टर साब एक बात आती है कि रेमडी सिवीर आज के जमाने में अगर सबसे जादा कोई चीज चर्चा में है तो ऑक्सीजन ऑक्स समझते है मैं जा जाएगा तो भाई सब और यसा नहीं है Remdesivir की आवश्यक्ता अगर पड़े तो लीजिए, हो सकता है काम करे, हो सकता है काम ना भी करे ऐसा sure shot नहीं है कि Remdesivir लगया तो भाई अब कोरोना भागेगा ही भागेगा ऐसा नहीं होगा यह बात जानिए और जानने की दूसरी बात यह है कि अगर लग जाए तो आपके survival के chances हो सकता है बढ़ जाए यह हो सकता है तो chances का है बट magic bullet नहीं है कभी काम कर जाता है कभी कभी काम नहीं भी कर जाता है लेकिन 100% efficacious नहीं है मेरे practice में भी मैंने यहां तक देखा है मेरे रिलेटिव में भी जिनको पड़ा है मैंने उनको देखा है कि practice में उतना सफल नहीं है क्या घ्राइब के अलाबावा भी कोई ड़ाई है जो अगर अगर लोगों को रहीं मिल रहा है तो चुआ करे उसके अलाबा कुछ और ऐसा है जो उसके अलाबा दिया जा सके आठी टाइंब पर अगर oxygen मिल जाए बिल्कुल अगर oxygen का supply ताइम पर मिल जाए continuous oxygen का लोग मिल जाए घर पर क्या होता है कि ऑक्सिजन ज्यादा होता नहीं है लोग जितने भी जादा से ज्यादा एक टैंक ले जा सकते हैं घर पर काफी महांगा हो गया है लोग काला बजारी कर रहे हैं लोग महांगा जो भी हुआ है वह तो लोग ले जाते हैं ऑक्सिजन घर पर कि और नहीं लगा तो फिर लगाटे हो फिर नहीं लगाते हो वो काफी डेंजरस हो चुगा है लोगों के लिए मैं इसलिए बार-बार कहताओ इंस्टि अगर इसलिए अंडिन MAL सकते हैं तो धिषी प्लीज इंस्टि चुछ नली कहने से कि आपको जब भी कोई भी परिशानी बढ़ेगी तो तुरंत आप नोटिस होएंगे, तुरंत आपकी परिशानी कंट्रोल होईगी, ये दूसरी बात है, oxygen काफी efficacious है treatment में, और number two steroids, जैसे methylprednisolone है, dexa है, ये काफी efficacious है, ये भी बहुत efficacious है, बसरते सही time पे चल जाएं, ये पेशेंट्स हैं, सब में भूख वगएरा खतम हो जाती है, जनरली मैंने देखा है, सब फोन करते हैं कि डॉक्टर साब भूख नहीं लगती है, क्या किया जाए, कैसे होगा, इसमें इम्मूनिटी, हम लोग जब कॉलेज में पढ़ते थे तो हमारे seniors, जब मैं अबिएस कर हो गए, टीबी वार्ड में आपको पता, इंफेक्शन काफी जाद हो था, तो टीबी वार्ड में कहते हैं, खाली पेट माता आना, इम्मूनिटी बनी रही, सिंपल से बात है, हमें तब समझ में नहीं आती है, क्यों नए नए गये थे बस, बाद मैं पता चला कि खाने से ही आपकी इम्मूनिटी बनेगी, खाना मत छोड़िये, पैनिक मत करिये, ये दो-तीन चीज़े मैं कहना चाहता हूँ, कि खाना मत छोड़िये, बिल्कुल खाने का मन ना करे, मढगिली बनवाईए, जो भी आपको अच्छा लगता हो, आप उसको बनवाईए, खाईए, खाना मत छोड़िये, बिल्कुल मत छोड़िये, खाना, आप खाना छोड़ियेगा, आपकी इम्मूनिटी बिल्कुल घटेगी, और आप बिल्कुल डाउन हो जाएगा, और जैसे पैनिक किजिएगा, आपकी इम्मूनिटी और घटेगी, आप तुरन डाउन हो जाएगा, ठीक है पाउइंट है उनसे बात कीजिए उनसे भी अभी के जो हालाथ हैं अभी सरकारी एस्पताल के साथ साथ प्रैबेट असपतालों में भी जो है सीट नहीं मिल रहा है ऐसे में और किसी को पता चले कि हमें फर्स्स सिंटम जोह वो पता चला है सरदी खासी लोग क्या करें चले सब्सप्रण County अब्फ सबब乾कर Independent अवेलिबल हैं, जिंक के टैबलेट्स अवेलिबल हैं, मल्टि वाइटमिन्स अवेलिबल हैं, पैन 40 हम लोग देते क्योंगी ग्यास फॉर्म ना हो, उसके लिए सब कुछ अवेलिबल है मार्केट में, यह 4-5-6 दवाईयां लेके शुरू कीजे इलाज अपना, उसके बाद आप किसी से कंसल्ट कीजे, किनी डॉक्टर से कंसल्ट कीजे, कुछ भी अपना continuous monitoring करते रहिए, चार्ट बनाते रहिए हर 2-2 गंटे पे, अपना blood oxygen level का, अपने fever का चार्ट बनाते रहिए, और हमेशा किसी डॉक्टर से टच में रहने की कोशिश कीजे, कि अगर परेशानी बढ़ती है, तो आगे क्या किया जाए, क्योंकि इसके आगे की दवाईयां ऐसी हैं, जो कि आप खुद से नहीं चला सकते हैं, तो इसके आगे की दवाईयों के लिए हमेशा किनी ना किनी डॉक्टर से टाच में बने रहिए, कि आगे क्या करना है, सर आगे क्या करना है, प आपको कठिनाई हो रही है, 93 या 92 के नीचे आप देख रहे हैं कि आपको oxygen बिना किसी mask के बिना oxygen mask के जा रहा है, तो आप प्लीज कोशिश कीजिए कि आप कहीं ना कहीं एक ऐसी जगह पे जा सकें जहां पे कि आपको oxygen मिलने के chances बने, जैसे आप 90 या 89 या 88 पे slip करते जा रहे ह अगर आपका slipping pattern दिख रहा है आपको कि कम हो रहा है, तो प्लीज किसी को consult कीजिए आगे की दवा के लिए, और slipping pattern अगर दिख रहा है, तो oxygen के जुगाड के लिए कहीं ना कहीं जरूर कंसर्ट कीजिए, और कोशिश कीजिए कि आपको oxygen मिल जाए, दूसरी बात आप कहे रहे ह तो oxygen लेवल कम है? लेगे oxygen लेवल बता तो कोई भी नहीं बता सकता है, बिना pulse oximeter के तो कोई भी बता नहीं सकता है, तो pulse oximeter एक device है, अंगुठे पर लगती है, अंगुठे तरजनी पर लगती है, और तरजनी पर लगा के आप देख सकते हैं, नॉर्मली 95 प्लस रहता है हम हमेशा जैसे कोई भी यंग कोई भी यंग क्या कोई भी अगर एडल्ट है, ग्रोन अडल्ट तो हमेशा उसका 99-98 असरत है, 95 प्लस रहता है, 94-93 से अगर कम होने लगे, तो symptoms थोड़े ग्रीव होने लगते है, 90 से अगर कम है, तो sure shot up oxygen का इंतिजाम कराईए, और एक चीज इ बहिया, ऐसा समय में तो मत करो, ऐसे समय में ऐसा मत करो, प्लीज आप लोग ऐसा मत करो, मदद करो, कम्यूनिटी की आपको दुआएं देंगे, लोग ऐसे मत कीजे, चार हजार में मत बेचिए एक हजार की चीज को, इतनी इस रिक्वेस्ट है बस की, चार हजार में मत बेच एक हजार की चीज नहीं है तो यह भी युक्वेस्ट होगी आपको लोगों में क्या देखा जारा कि वैक्सिन के बाद बहुत जादा बुकार आ रहा है तरी जगों से ऐसा भी सुनने को मिला है कि वैक्सिन के बाद लोग डेथ कर गए इस पर आप खाएंगे द 확진 लिएटेड डेथ काफी कम है बहुत ही कम ऐसा अगर होता तो गॉर्मेंट जरूर इसको सेरेसलि लेती और जरूर आप देखेगा वैक्सिन रिलेटे जितनी भी डेथ हुए कि वैक्सिन के बाद हुए हैं जरूर कोई ना कोई और कारण से हुए हैं अगर ऐसा होता तो गौब्मेंट जरूर इसका संग्यान लेती और वैक्सिन को रोकने का काम करती हैं ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ और जितने भी आप वैक्सिन रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन देख रह रहेगा उससे जादा नहीं रहेगा एक दो दिन के बाद आप पारसिटमॉल लेजे तुरन चला जाएगा फीवर वैक्सिन से काफी लोग बच रहे हैं इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड डेटा है यूके में डेटा है यूके का डेटा उठाके देख लीजे यूएस का डेटा उठाके देख लीजे और उसके बाद मेरे जितने भी फ्रेंड्स हास्पिटल में काम कर रहे हैं हम लोग देख रहे हैं इस बार 60 प्लस के काफी कम मरीज हमारे पास आ रहे हैं यूके यह लोग वैक्सिनेटेड नहीं हुए थे अब तक नहीं हो पाई थे तो 60 60-plus के जितने भी मरीज हैं, काफी कम हो चुके हैं, इसलिए मैं अभी भी suggest करूँगा, सारे लोग please vaccination लीजे, जब आपकी बारिया है, आप छोड़िए नहीं vaccination को, इधर दर की बात बहुत चलती है, सब अपने आपको, सब अपने, सब अपना significance बनाने के लिए, 50 तरह की बात कर हैं, तब तो धर्ती फ्लाट है, हम अगर आज बोलते हैं, धर्ती फ्लाट है, फ्लाट तो नहीं हो जाएगी ना, तो अगर साइन्स में बिलीफ करना चाहिए, हम लोगों को, लोगों ने सोच के काम किया है, please vaccines लीजे, और vaccines के बारे में ब्रहमत लाईए, तो देखा आपने हैं, यह हमारे साथ थे डॉक्टर रित्वीच, जो कड़ी महनत से आम लोगों की सेवा कर रहे हैं, लोगों को फोन करके उपचार बता रहा हैं, कि घर में रहकर भी आप प्राथमी को उपचार कर सकते हैं, और इसी चीज को लेकर, उन्होंने एक वीडियो जारी किया था, अपना फॉन नंबर भी दिया था, और कहा था कि किसमी को जरूरत हो, तो हमें फॉन करके डॉक्टर रिशला ले सकते हैं, तो बने रहे हमारे साथ ऐसे ही तमाम खबरों के लिए, और देखते रहें, एक्सप्रेस में